हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आपका स्वागत है हमेशा के लिए आशी छाया पर। और ये देख लीजिए, रात का टाइम है, सात बजकर के बीस मिनट हो चुके हैं। हम लोग अपने स्ट्रे डॉग को फ़ूड के खिलाने के लिए आए हैं, मैं और मेरी डॉटर। और आप सब लोग कैसे हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। और आपको तो मालूम ही है, ये मेरी डेली रूटीन है, ये मेरी ज़िंदगी का एक हिस्सा है। और जैसे हम लोग खाना खाते हैं वैसे हम लोग इनको भी खाना खिलाते हैं, मैं इनमें कोई फ़र्क नहीं रखती हूँ। तो आप सब लोग भी देखिए ये वीडियो और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। और बच्चों को भी आप सिखा सकते हैं इस वीडियो के थ्रू कि भी उनको पार्शियलिटी नहीं करनी चाहिए, उनको भी स्ट्रे डॉग को खाना खिलाना चाहिए। जैसे हम लोग चींटी को, कौवे को खाना खिलाते हैं, भोजन देते हैं गाय माता को, ऐसे ही हमें स्ट्रे डॉग को भी फूड देना चाहिए। जैसे हम लोग खुद खाना खाते हैं, स्ट्रे डॉग को भी भूख लगती है। तो इससे बच्चे भी काफ़ी कुछ सीखेंगे। देखिए इसमें टाइगर है, जिसको मैं प्यार से गुड्डू बुलाती हूँ। गुड्डू है, टाइगर है, आपको मालूम ही है। इसमें शुगर है और लूसी के दो बेटे और हैं इसके अंदर। और आपको मालूम ही है, हमने चार बच्चों को स्टेरिलाइज के लिए भेजा हुआ है। आप पहला वीडियो भी मेरा देख सकते हैं। अभी मैंने जन्माष्टमी वाले दिन स्टेरिलाइज के लिए चार बच्चों को लेकर के गई हूँ। और जो लोग भी मेरे साथ नए जुड़े हैं, प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लीजिए। आशीष छाया को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और जो चार बच्चे हमारे लिए, हमारे स्टेरिलाइज के लिए गए हुए हैं, उनके लिए आप प्रार्थना कीजिए कि वो अच्छे से ठीक होकर के घर पे आएँ और हम उनको अच्छा हेल्दी फूड खिलाएंगे तो उनकी तबीयत और पहले से बेटर हो जाएगी, जो भी कमजोरी है उनकी दूर होगी। तो वो जैसे ही आएंगे उनका वीडियो मैं दिखाऊंगी आपको। और आज मुझे आपको एक ऐसी ज़रूरी खबर आपको देनी है टाइगर गुड्डू के बारे में, जो मेरा प्यारा गुड्डू है, आप सबको मालूम है, लूसी का बेटा है, जो हमारे घर पे रहता था, जिसको मैंने अभी ऑन रोड छोड़ा हुआ है क्योंकि घर पर वो ज़्यादा देर नहीं रह पाता था अकेला। तो अभी हम आज, हम अब फूड खिलाने के लिए इसको जब गए हैं, टाइगर को, गुड्डू को खाना खिला रहे थे, तो हमने देखा उसकी पीठ पे आप देख सकते हैं, उसकी पीठ पे और बाजू की साइड में भी ना काफ़ी ना ज़्यादा ना सूजन सी लग रही है हमें। और ना कुछ ऐसा जैसे हमने इसको टच किया है ना, तो उसमें ना गांठ सी लग रही है, जैसे कि स्किन जैसे फूल गई है और अंदर से सख्त हो गई है। तो जो भी है इसको कुछ प्रॉब्लम्स है, लगता है कुछ इसको पेन भी हो रहा है गुड्डू को। तो गुड्डू को मैं मॉर्निंग में डॉक्टर के पास लेकर के जाऊंगी और फिर आपको बताऊंगी कि डॉक्टर क्या कहते हैं। और आप सब लोग प्लीज़ गुड्डू के लिए प्रार्थना कीजिएगा जिससे कि इसकी सेहत अच्छी तरह से बनी रहे और इसे कभी कुछ भी ना हो, क्योंकि ये लूसी का छोटा सा प्यारा सा बच्चा है और लूसी अब स्टेरिलाइज के लिए गई हुई है। तो आप सब मालूम ही है कि स्टेरिलाइज का क्या मतलब होता है। तो आप सब लोग गुड्डू के लिए प्रार्थना कीजिए। गुड्डू यानी कि हमारा प्यारा टाइगर और हम सबकी जान है ये, और आप सब लोग भी मेरी जान है। तो नेचुरली ये तो एक चीज़ सोच के बनता ही है कि हाँ अभी जैसे आप मेरी जान है, मैं आपकी जान हूँ और गुड्डू हमारी जान है और हमारे स्ट्रे डॉग हमारी जान है तो नेचुरली हम लोग एक दूसरे की केयर करते रहेंगे हमेशा। ये देखिए, ये खाना तो खा रहा है, लेकिन ये देखिए इसकी आप गांठें आप देख सकते हैं, टाइट है, काफ़ी सख्त सी हैं और सूजी हुई हैं। और इसको हम लोग जैसे मेरी डॉटर ने थोड़ा सा इसको दबाया तो इसने आ करके कुछ बोला, इसकी थोड़ी आवाज़ आई है गुड्डू की, थोड़ी सी इसको पेन हुआ है गुड्डू को। तो सुबह हम इसको डॉक्टर के पास लेकर के जाएँगे, तो आप प्रार्थना कीजिए गुड्डू के लिए, प्रेयर कीजिए कि सब कुछ ठीक हो, अच्छे से हो। और जो भी डॉक्टर हमें गाइड करेंगे तो हम उनकी हर बात को मानेंगे, जो भी फूड वो कहेंगे वही फूड मैं गुड्डू को लाके खिलाऊंगी और कोई कमी नहीं रखूंगी इसके ट्रीटमेंट में, जैसे मैंने हमेशा पहले भी किया ही है। तो हम लोग पूरी कोशिश करेंगे कि इसको अच्छे से अच्छे ट्रीटमेंट मिले गुड्डू को और ये जल्दी से जल्दी ठीक हो। Thank you so much.